हेलो फ्रेंड्स, मैं हूँ रीना बिराजदार और आप देख रहे हो ghar ka khana। और घर के खाने में आज हम बनाएंगे रामफल का कस्टर्ड विद आइसक्रीम। अभी तो समर सीज़न चल रहा है तो इस टाइप के अलग-अलग ड्रिंक्स बना के एंजॉय करना तो बनता है। तो चलिए फिर देखते हैं इसकी रेसिपी। मैंने यहाँ पे ले लिया है एक बाउल। अब इस बाउल में हम डाल देते हैं एक चम्मच चिया सीड्स और आधा कप पानी। इसे अच्छे से भीगने के लिए साइड में रख देते हैं। अब यहाँ पे मैंने ले लिया है आधा लीटर दूध। इस दूध में से थोड़ा सा दूध मैंने एक कटोरी में निकाल के लिया है और बाकी जो दूध बचा था उसे गैस के ऊपर चढ़ा दिया है बॉईल होने के लिए। अब इस दूध में हम डाल देते हैं दो चम्मच कस्टर्ड पाउडर। इसे अच्छे से घोल लेते हैं। इसे अच्छे से मिक्स करना है ताकि इसमें बिल्कुल भी गुठली बचे नहीं। अब चलते हैं गैस की तरफ। गैस के ऊपर मैंने जो दूध चढ़ा रखा था उसमें अच्छे से बॉईल आ चुका है। इस स्टेज में हम डाल देते हैं इसमें चार टेबलस्पून चीनी। मैंने यहाँ पे चार टेबलस्पून चीनी डाल दी है। आप चाहे तो ज़्यादा या कम भी यूज़ कर सकते हो। ये चीनी अच्छे से घुल चुकी है। अब इस स्टेज में हम डाल देते हैं कस्टर्ड। जो हमने कटोरी में घोल के रखा हुआ था वो कस्टर्ड मैंने इसमें डाल दिया है। अब इसे अच्छे से पका लेना है। तब तक हमें पकाना है जब तक ये अच्छे से गाढ़ा ना हो। तो आप यहाँ पे देख सकते हो ये अच्छे से गाढ़ा हो चुका है। इसी स्टेज में अब गैस की फ्लेम को हम बंद कर देते हैं और इसे छोड़ देते हैं ठंडा होने के लिए। ये जब अच्छे से ठंडा हो जाएगा तो हम इसे फ्रिज में रख देंगे। अब चलते हैं नेक्स्ट प्रोसेस की तरफ। तो मैंने यहाँ पे एक रामफल लिया है बड़ी साइज़ का। अब इसे हम कट कर देते हैं और इसमें का जो भी पल्प है वो सारा हम निकाल लेते हैं। ये बड़े साइज़ का रामफल मैंने यहाँ पे यूज़ किया है इस तरह से। अब एक स्पून की मदद से हम इसका सारा बीज समेत पल्प निकाल लेंगे। सबसे पहले हम बीज समेत इसका पल्प निकाल लेंगे और बाद में एक स्मैशर की मदद से हम इसे स्मैश करते हुए इसके सारे बीज हटा देंगे। तो मैंने यहाँ पे इस तरह से पूरा पल्प यहाँ पे निकाल लिया है। ये थोड़ा सा हार्ड प्रोसेस है, थोड़ा सा टाइम लगता है, लेकिन इसे हमें करना ही है क्योंकि अच्छी डिश खानी है तो थोड़ी मेहनत तो करनी ही होगी। तो मैंने यहाँ पे इसका सारा पल्प एक स्मैशर की मदद से निकाल लिया है। तो अब चलते हैं नेक्स्ट प्रोसेस की तरफ। तो मैं यहाँ पे मैंने फ्रिज में इसे रखा हुआ था कस्टर्ड को, ये अच्छे से चिल हो चुका है। अब हम इसे यूज़ कर लेते हैं। तो सबसे पहले ले लेते हैं दो ग्लास।
और इसमें डाल देते हैं थोड़ा थोड़ा करके कस्टर्ड। सबसे पहले कस्टर्ड डाल देंगे, इसके बाद में हम डाल देते हैं इसके ऊपर से आइसक्रीम। मैंने यहाँ पे पिस्ता आइसक्रीम का यूज़ किया है, आप अपने हिसाब से कौन से भी फ्लेवर का आइसक्रीम यहाँ पे यूज़ कर सकते हो। बहुत ही बढ़िया लगता है आइसक्रीम इसमें। अब डाल देते हैं इसके ऊपर से chia seeds. Chia seeds health के लिए बहुत ही अच्छा होता है, रोज़ के खाने में इसे ज़रूर यूज़ करें। ये है वेट लॉस के लिए तो बहुत ही अच्छा होता है। इसके बाद में फिर से मैंने डाल दिया है थोड़ा थोड़ा करके कस्टर्ड। अब डाल देते हैं जो हमने निकाला हुआ था रामफल का पल्प। ये पल्प की वजह से ये कस्टर्ड बहुत ही बढ़िया लगता है। आप इसे ज़रूर एक बार ट्राई कीजिएगा, आपको बहुत पसंद आने वाला है। अब फिर से डाल देते हैं थोड़ा थोड़ा करके हम इसमें कस्टर्ड और ऊपर से डाल देते हैं आइसक्रीम। जब तक मैं यहाँ पे आइसक्रीम डाल रही हूँ तब तक आप मेरे चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कर दीजिएगा अगर आपने नहीं किया है। ये वीडियो अगर आपको अच्छा लग रहा है तो जल्दी से जल्दी लाइक कर दीजिएगा। जितना हो सके अपने फ्रेंड्स के साथ में इसे शेयर करना ना भूलिएगा। फिर से ऊपर से मैंने डाल दिया है रामफल का थोड़ा थोड़ा करके पल्प और इसके ऊपर से डाल देते हैं ड्राई फ्रूट्स। काजू, बादाम और पिस्ते का यूज़ मैंने यहाँ पे किया है ड्राई फ्रूट्स में। आप चाहे तो अपने मन के हिसाब से कौन से भी ड्राई फ्रूट्स यूज़ कर सकते हो। अब आप देख सकते हो ये दिखने में कितना अच्छा लग रहा है, तो सोच सकते हो खाने में कितना अच्छा होगा। तो एक बार आप इसे ज़रूर ट्राई कीजिएगा और ये रेसिपी आपको कैसी लगे कमेंट बॉक्स में ज़रूर कमेंट कीजिएगा। Thank you.